हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online Shiksha point पर। आज हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें साहित्य के क्वेश्चन होंगे, जो कि किसी भी एग्जाम की दृष्टि से बेहद ही इम्पोर्टेंट हैं। और साहित्य से रिलेटेड क्वेश्चन एक नंबर या एक से ज़्यादा नंबर के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कला और बूढ़ा चांद किसकी रचना है? सुमित्रा नंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर सूरदास। आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन ये सुमित्रानंदन पंत। कला और बूढ़ा चांद सुमित्रानंदन पंत की रचना है। रामधारी सिंह दिनकर की अगर बात करेंगे तो रश्मि रथी, उर्वशी, संस्कृति के चार अध्याय, ये सारी रचनाएं रामधारी सिंह दिनकर जी की हैं। सूरदास की बात करेंगे तो सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी, ये सारी रचनाएं सूरदास जी की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंदायन के रचयिता कौन है? मुल्ला दाऊद, कुतुबुन, मंजन या फिर स्वयंभू। आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन ये मुल्ला दाऊद। चंदायन के रचयिता मुल्ला दाऊद हैं। मृगावती के रचनाकार कुतुबुन हैं। स्वयंभू की अगर बात करेंगे तो पौम चरियु, ये स्वयंभू की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इरावती किसकी रचना है? ऑप्शन ए जयशंकर प्रसाद की है, ऑप्शन बी मुंशी प्रेमचंद जी की है, ऑप्शन सी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है या फिर ऑप्शन डी रामचंद्र शुक्ल जी की है। आंसर सही हो जाएगा इरावती जयशंकर प्रसाद जी की रचना है और ये उपन्यास है जो कि अधूरी रह गई थी। अगर और रचनाओं की बात करेंगे तो इसमें कंकाल, तितली, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ये सारी रचनाएं जयशंकर प्रसाद की है। मुंशी प्रेमचंद जी की अगर बात करेंगे तो इनका अधूरा उपन्यास मंगलसूत्र है। इसके अलावा गोदान, गबन, कायाकल्प, ये सारी रचनाएं मुंशी प्रेमचंद जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी कृति महादेवी वर्मा की नहीं है? ऑप्शन ए मेरा परिवार, रश्मि रथी, यामा या अतीत के चलचित्र। ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन बी रश्मि रथी। ये महादेवी वर्मा की कृति नहीं है, जबकि मेरा परिवार, यामा और अतीत के चलचित्र, ये तीनों कृतियां महादेवी वर्मा जी की है। रश्मि रथी की बात करेंगे तो ये रामधारी सिंह दिनकर जी की कृति है और केवल अगर रश्मि होता तो ये महादेवी वर्मा की हो जाती, इसलिए रश्मि रथी महादेवी वर्मा जी की कृति नहीं है, ये रामधारी सिंह दिनकर जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की है? ऑप्शन ए कला और बूढ़ा चांद, option B Chandragupta, option C Mangalsutra या फिर option D Urvashi. Option D Ramdhari Singh Dinkar ji की कृति है उर्वशी। मंगलसूत्र की अगर बात करेंगे तो ये मुंशी प्रेमचंद जी की है। कला और बूढ़ा चांद सुमित्रानंदन पंत और चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना सूरदास की नहीं है? Option A Sahitya Lahari, option B Sursagar, option C Sur Saravali, option D Krishna Gitavali. Answer सही जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी कृष्ण गीतावली। ये सूरदास जी की रचना नहीं है, ये गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना है। साहित्य लहरी, सूरसागर और सूरसरावली ये सूरदास जी की है, जबकि कृष्ण गीतावली ये गोस्वामी तुलसीदास जी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना नहीं है? Option A Kukurmutta, option B Parimal, option C Anamika, option D Mera Parivar. Answer सही हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी मेरा परिवार। मेरा परिवार ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना नहीं है, ये महादेवी वर्मा जी की रचना है। जबकि कुकुरमुत्ता की बात करेंगे, परिमल की बात करेंगे और अनामिका की, ये तीनों रचनाएं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अतीत के चलचित्र रचना किस कवि की है? Option A Ramdhari Singh Dinkar, option B Mahadevi Verma, option C Jaishankar Prasad, option D Munshi Premchand. अतीत के चलचित्र ये महादेवी वर्मा की रचना है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीतावली रचना के रचनाकार निम्न में से कौन है? Option A Goswami Tulsidas, option B Surdas, option C Raskhan या फिर ऑप्शन डी रहीम दास। गीतावली की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन ये सही हो जाएगा, ये गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना है। गीतावली, कवितावली, दोहावली ये सारी रचनाएं गोस्वामी तुलसीदास जी की हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा उसे लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।